हेलो दोस्तों, आज के वीडियो बात करेंगे फीमेल के ब्रेस्ट से रिलेटेड। हम आज का टॉपिक है और इसमें एक्सप्लेन करेंगे। अशोक जी के मेरे साथ हैं और इन्होंने काफ़ी क्वेश्चन है इसके टाइटनेस को लेके, इनकी ग्रोथ के लेके कि किसी की ग्रोथ कम होती है, किसी के ओवर ग्रोथ हो जाती है, किसी की उम्र के साथ लूज पड़ जाते हैं, ऐसे सारे क्वेश्चन हैं और भी इनके बहुत सारे क्वेश्चन हैं और इनका कंसर्न है कि कैसे ठीक किया जा सकता है। हम एक एक पॉइंट पे आएंगे और अशोक जी आप अपने क्वेश्चन एक बार बताइए कि जिससे मैं उनको एक्सप्लेन कर पाऊँ।
तो सर जी मेरा क्वेश्चन ये है कि कुछ कंडीशन ऐसी होती है जैसे प्रेगनेंसी, रिलेशनशिप, उम्र, क्या इसके साथ साथ ब्रेस्ट में कोई आकार या शेप या टाइटनेस में फर्क पड़ता है क्या?
हाँ देखिए, एज के साथ में हमारा ब्रेस्ट की शेप और साइज और टाइटनेस में फर्क पड़ता है, है ना। अब इसमें डिपेंड करता है कि हमारी एज बढ़ती है तो हमारी लाइफ स्टाइल भी चेंज होती है। तो सबसे पहले कारण होता है लाइफ स्टाइल, इसको तो हम फिर भी मेंटेन कर सकते हैं। दूसरा होता है कि प्रेगनेंसी, है ना, फीमेल का ब्रेस्ट फीडिंग करना, है ना, तो इन चीज़ों से भी इस पार्ट के अंदर, क्योंकि पहले तो ओवर ग्रोथ होती है प्रेगनेंसी के दौरान, है ना, तो उसकी साइज बढ़ती नेचुरल भी है, क्योंकि फीमेल के प्रेगनेंसी के दौरान एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन बहुत तेजी से बढ़ते हैं, है ना, और फिर ऑक्सीटोसिन मिल्क को बाहर निकालता है, प्रोलैक्टिन मिल्क का प्रोडक्शन करता है, तो ओवरऑल इसकी हार्मोनल ही इसकी परफॉर्मेंस होती है। तो हमारे अच्छे हार्मोन होते हैं तो अच्छी ग्रोथ होती है। अब किसी अंग का काम करना अलग चीज है, पर उसकी शेप और साइज बनी रहे उसके लिए उसके अंदर क्या चाहिए, न्यूट्रिशन हमारे शरीर का ऐसा होना चाहिए कि उसकी रिकवरी होती रहे, है ना। तो रिकवरी कम होना। बाकी आज के टाइम में जाते हैं कि क्वेश्चन मैंने ये सुने हैं कि किसी के बहुत ढीले हो गए तो बहुत ज़्यादा रिलेशनशिप में है और लटक रहे हैं, नहीं यार इसकी ग्रोथ नहीं हो रही। हाँ, ये कोई कारण नहीं होता। और किसी का फीमेल का उसकी पर्सनालिटी ये कहें या उसकी सुंदरता का सूचक ये नहीं है कि ब्रेस्ट ही है, पर हर आदमी आज इस टाइम कंसर्न है कि वो कैसे ठीक करे शेप और उसकी लूजनेस को और उसकी ग्रोथ को मेंटेन रख सकें, ओवर ग्रोथ या बहुत कम ग्रोथ को भी मेंटेन रख सकें। तो प्रेगनेंसी को और ब्रेस्ट फीडिंग को तो टाल नहीं सकते, उससे थोड़ा बहुत चेंजेस आता है, पर हमारे न्यूट्रिशन और लाइफ स्टाइल में हम चेंज करेंगे। क्या क्या चेंज कर सकते हैं मैं बताऊंगा आगे, तो इस वजह से हम इसको शेप और उसको मेंटेन कर सकते हैं।
तो लाइफ स्टाइल से मुझे याद आया कि कौन सी ऐसी एक्सरसाइज और मसाज जो है, बॉडी मसाज, जिससे ब्रेस्ट वापस आ सकता है, ऐसा कुछ है क्या जिससे वापस से वो रिवर्स हो सके?
बिल्कुल बिल्कुल, इसके लिए है। पहले तो अगर हम आपने एक्सरसाइज की बात कर ली तो देखो, हमारे पूरे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए, एक्टिव रखने के लिए एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हम बात करते हैं, यहाँ चलते हैं तो आप ये देखेंगे जो हमारा किससे बना हुआ है, मसल्स का ही है, मसल्स, और इसकी ब्लड सप्लाई देखेंगे आप, है ना। तो ये मसल्स पेक्टोरल मसल्स हैं, ये इसको टाइट रखने का काम करती है। मसल्स है, दूध का निर्माण नहीं करती, इसके अंदर जो ग्लैंड्स हैं वो मिल्क का सिक्रेशन करती है, है ना। पर इस मसल्स होती हैं, चारों तरफ मसल्स है, ये एब्डोमिनल मसल्स है, ठीक है, ये साइड वाली मसल्स है, आप ये देखेंगे ये मसल्स होती है, सबसे मेजर मसल्स होती है जिसको टाइट रखने के लिए, है ना। तो छूने से, दबाने से, इनसे ऐसा नहीं है कि हमारी मसल्स, और मसल्स किस क्या इंपॉर्टेंट है, इस मसल्स क्या होते हैं, फाइबर से बनी होती है, है ना। इसमें इलास्टिसिटी टिश्यू भी होते हैं और साथ में जो लिगामेंट्स होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं। और इसके लिए सब सीधा सीधा जिम्मेदार है कि हमारी प्रोटीन डाइट। तो खाने पीने में प्रोटीन डाइट अच्छी रहती है, उसका शरीर अच्छा हट्टा कट्टा रहता है। दूसरा, आप एक्सरसाइज की बात करें तो जो छाती की है ना, हम चेस्ट की जो भी एक्सरसाइज करते हैं वो सारी इंपॉर्टेंट है इसके लिए, ठीक है। फिर आपने पूछा मुझसे एक क्वेश्चन और है कि इसकी मसाज करने से, बिल्कुल मसाज करने से कोई भी ऑर्गन की ब्लड सप्लाई बढ़ती है। अब मसाज करने के लिए हम मोस्टली यूज करते हैं या तो कोई ऑयल यूज करते हैं या फिर हम कोई क्रीम यूज करते हैं। और आज के वीडियो में क्रीम की हम बात करेंगे, एक्सपोज है ना, और शेप एंड साइज क्रीम है ना, शेप साइज टाइटनेस, इसके बारे में बता रखा है कि इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट यानी ऑयल से बनी हुई होती है और इस क्रीम की मसाज करना चाहिए। बिल्कुल कोई भी क्रीम की मसाज कर सकते हैं, साथ में स्पेशल ब्रेस्ट के लिए। और ये भी आयुर्वेदिक है और इसके अंदर बहुत सारे आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां हैं जिनका ऑयल है, और ऑयल से क्या बनाया गया, क्रीम बनाया गया है। उस क्रीम से आप मालिश कर सकते हैं। अब मालिश कितनी बार करना है, दिन में 2 बार आराम से कर सकते हैं। और सुबह शाम मालिश कर सकते हैं, सुबह नहाने के बाद मालिश कर सकते हैं और रात को सोते समय कर सकते हैं। और रात को सोते समय वाला सबसे बेस्ट है क्योंकि 12, 13, 14 घंटे, 10 घंटे मतलब लगभग हमारे छाती पे, चेस्ट पे लगा रहेगा, जिससे वो अच्छा उसको मेंटेन करेगी। उससे क्या होता है, जो सॉफ्ट टिश्यू है उनमें क्या लाएगी, टाइटपन लाएगी, है ना, उसको कंस्ट्रक्ट करेगी। और दूसरा, हम जब भी मसाज करते हैं सर्कुलर मोशन में मसाज करते हैं, जिससे क्या होता है वहाँ की ब्लड सप्लाई बढ़ती है, तो वहाँ के टिश्यू एक्टिव होते हैं। तो ये एक तो चीज़ है कि हम एक्सरसाइज के साथ ये क्रीम की मालिश जरूर करें, और एक्सरसाइज भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ में डाइट में आप क्या लें, प्रोटीन डाइट लें, है ना। प्रोटीन डाइट ऐसा नहीं इसी के लिए काम करेगी, आपके पूरे शरीर के लिए करेगी। और इंडिया में मोस्टली प्रोटीन डाइट इंडिया में कमी है फीमेल की मोस्टली, मेल की तो फिर भी हो जाती है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका।
इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट है जो ब्रेस्ट की टाइटनेस और शेप में हेल्प करते हैं?
देखिए, ये इसमें जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां हैं उनका जो ऑयल है, और एक ही नहीं है बहुत सारी है। और साथ में हम बात करेंगे कि जो ऑयल का एक्सट्रैक्ट है, जो ऑयल है उससे क्रीम बनाई गई है, है ना। तो आप अगर ऑनलाइन सभी प्लेटफॉर्म पे मिलता है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, आप क्लिक करके इसके अंदर पढ़ सकते हैं कि कैसे ये काम करती है और क्या क्या इंग्रेडिएंट पाए जाते हैं और क्या प्राइस है, रेट है, कैसे कहाँ से खरीद सकते हैं। लगभग आज के टाइम में ऑफलाइन मार्केट तक भी मिलती है, पर बेस्ट रहेगा आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं घर बैठे। और सेफ सिक्योर डिलीवरी आती है, और इसमें ये भी पता नहीं चलता किस चीज़ की मंगवाई है, तो इस चीज़ का भी डर नहीं होना चाहिए।
और इंग्रेडिएंट आप ज़रूर देख लेंगे। और मैं बताऊंगा कि कुछ ये इंग्रेडिएंट ऐसे हैं, मालिश करने से तो हेल्प करेंगे, कुछ खाद्य पदार्थ का भी आपको ध्यान रखना होगा। हमें वो खाद्य पदार्थ यूज करने चाहिए जो हमारा हार्मोन का बैलेंस रखे, एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन बढ़ाए, जिससे इसके अंदर हमेशा स्टिमुलेशन मिलता रहे और उसकी सेफ ग्रोथ को। पर मसल्स के लिए आपको एक्सरसाइज जरूरी है, ठीक है। तो इसकी ग्रोथ को हार्मोन कर सकते हैं, बढ़ाना कम करना हार्मोन कर सकते हैं, पर इसका टाइटपन रहना, ठीक है, इसका कड़कपन रहना और इसकी शेप बनाए रखना, ये मसल्स का काम है, है ना। सबसे मेजर मसल्स ये है। इधर देखेंगे ये मसल्स, ठीक है, इधर ये क्या है, आप इधर देखेंगे ये क्या है, ये तो ब्लड सप्लाई है, ये ग्लैंड्स है, पर मसल्स इसको सपोर्ट करती है। नीचे से ये एब्डोमिनल मसल्स सपोर्ट करती है, तब जाके ये वो चीज होता है। तो आप देख लीजिए आराम से, है ना। तो यानी इस पार्ट को हमें अच्छे से रखना है, तो इस चीज के लिए क्या जिम्मेदार है, हमारी मसल्स। और इसकी ग्रोथ होने के लिए इसके अंदर ग्लैंड्स होती हैं जो मिल्क का सिक्रेशन करने के लिए होती है, तो ये चीज होगी कि इसका ग्रोथ अच्छे से हो पाए। फिर हमारे लाइफस्टाइल में हम एक क्वेश्चन और भी इंपॉर्टेंट होता है कि हमारी खान पीन क्या है, हमारा साथ में हमारा रहन सहन क्या है, है ना, और हमारा वर्किंग आवर्स क्या है, हम एक्सरसाइज करते हैं या नहीं करते हैं, लिथार्जी ज़्यादा रहते हैं क्या, न्यूट्रिशन बैलेंस डाइट होना चाहिए, मिनरल्स प्रोटीन ये सब होना चाहिए। और बिल्कुल आपको इवन आज के टाइम में तो कपड़े भी ऐसे आते हैं कि चाहे आपके लूज पड़े होंगे, ऐसी ब्रा आती हैं आप पहनेंगे तो वो बिल्कुल ऐसे लगेंगे शेप में, पर रियलिटी ओरिजिनल ब्यूटी है कि इसको आप खुद ही मेंटेन करें। और सबसे बेस्ट कपड़ा तो अगर बात करते हैं तो कॉटन का ही होता है हमारे शरीर के लिए, और मैं मोस्टली ज़्यादा कॉटन के ही कपड़े पहनता हूँ। बाकी आपकी जो चॉइस है वो पहने, है ना। बाकी आप इसको अच्छे से बहुत ज़्यादा साबुन लगा के भी वॉश नहीं करना चाहिए। जो इसका पिन पॉइंट होता है वो ग्लैंड्स होती हैं बहुत ज़्यादा, जो सीबम यानी मॉइस्चर का सिक्रेशन करती हैं, तो उस चीज़ को भी क्रैक नहीं आने चाहिए। और रेगुलर एक्सरसाइज करेंगे इसकी तो ज़रूर आपकी शेप मेंटेन रहेगी। और कोई क्वेश्चन सर आपका?
मेरा एक क्वेश्चन है, आपने कहा कि आयुर्वेदिक है, तो मैं ऐसा कह सकता हूँ कि क्या अगर कोई हार्मोनल हम टेबलेट लें, सप्लीमेंट लें, क्या वो सेफ है?
हाँ देखो, आपके शरीर में अगर आपको इससे रिलेटेड दिक्कत आ रही है तो डॉक्टर को दिखा के हार्मोनल एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन की टैबलेट आती है, वो आप ले सकते हैं, है ना। आप चाहें तो मुझसे भी बात कर सकते हैं, मेरे से बात करने की 50 रुपये फीस है, और है ना 50 रुपये फीस है। ये आप पे करके WhatsApp पे जो नंबर होंगे वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, उसका वीडियो जिसमें नंबर है, है ना। आपके उसके WhatsApp पे 50 रुपये फीस पे करके आप टाइम ले सकते हैं कि मैं कब बात कर सकता हूँ, तब मैं कर सकता हूँ। दूसरा बात, आप किसी भी डॉक्टर को दिखा के इसकी हार्मोनल थेरेपी के लिए भी ले सकते हैं, जो मुझे लगता नहीं है कि इतना मेजर इश्यू है। अगर इश्यू है तो आप ले सकते हैं, कोई वो प्रॉब्लम नहीं है, पर आपकी जनरल कंडीशन क्या है उसके अकॉर्डिंग डॉक्टर आपको डिसाइड करेगा क्या लेना चाहिए क्या नहीं लेना चाहिए। तो हार्मोनल थेरेपी भी लेते हैं। तो मेरा आज इसका रिव्यू था प्रोडक्ट का, जो नाम है expose shape and size cream, और ये स्प्रे फॉर्म में क्रीम है जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि स्प्रे फॉर्म में आती है, ठीक है। मैं इस कवर को उठा रहा हूँ, और जो आप जब भी लोशन मालिश करें सर्कुलर मोशन में, तो अपनी अंगुलियों के टिप पे लेना है आपको थोड़ा थोड़ा, है ना, इस तरह से लेना है थोड़ा थोड़ा, और फिर उसको सर्कुलर मोशन में आपको मालिश करनी है। सुबह शाम दोनों टाइम मालिश कर सकते हैं, बिल्कुल सेफ नेचुरल है, कुछ वो नहीं है। और आपको लगता है कि मुझे इसका कोई साइड इफेक्ट हो सकता है या मुझे एलर्जी कर सकती है, ऐसा कुछ है, आपको कोई शिकायत है, तो सबसे पहले आप ब्रेस्ट पे लगाने से पहले अपने हाथ पे, ठीक है, जैसे ये है, इस हाथ पे यहाँ लगाइए आज, ठीक है, आज लगा दिया, कल 24 घंटे बाद देखिए यहाँ मुझे कोई इरिटेशन, खुजली, जलन, ठीक है, और रेडनेस, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, इसका जो खुशबू है काफ़ी अच्छी आ रही है, तो वो आपके पार्टनर को भी अच्छी लग सकती है, ठीक है। तो अगर यहाँ कोई दिक्कत नहीं है तो फिर आप कंटिन्यू इसको चाहे लाइफ टाइम यूज कर सकते हैं, चाहे आपकी अपनी जनरल कंडीशन के अकॉर्डिंग आप जितना अफोर्ड कर सकते हैं उसके अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। तो ये एक्सपोज शेप एंड साइज, आप नाम याद रखना, और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप जरूर जाके चेकआउट करके खरीद सकते हैं और मुझसे बात भी कर सकते हैं। मैं हूं Mr Shyam, एम्स हॉस्पिटल में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।